हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका जो NVS Ldc 2019 का जो रिजल्ट है उसके रिगार्डिंग अपडेट निकल कर आ रही है, तो उस अपडेट को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा और ध्यान से जरूर देखिएगा। और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिएगा, क्योंकि हमारे द्वारा आपको NVS की सही और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन दी जाती है। दोस्तों बात बता दें कि NVS के फाइनल रिजल्ट को लेकर जो कुछ स्टूडेंट्स हैं वो उनका कहना है कि हम ऐसा करते हैं कि जो भर्ती अभी तक हमारी नहीं की है, हमारी ज्वाइनिंग नहीं दी गई है, उसके रिगार्डिंग हम जो हेडक्वार्टर है दिल्ली में उसका, वहाँ पर जाकर प्रोटेस्ट करते हैं, उनसे कुछ मांगे रखते हैं कि सर हमारा रिजल्ट दीजिए, उससे बात करने की कोशिश करते हैं। ऐसी कुछ जो है योजना बनाई जा रही है छात्रों के द्वारा। बट दोस्तों मैं फिर कहूँगा कि अगर आप ऐसा भी कोई मतलब कोई भी योजना बना रहे हैं जाने की तो मत करिए प्लीज़, मैं आपसे यही कहूँगा, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो हो सकता है भर्ती कैंसिल कर दें वो लोग, क्योंकि पूरा NVS के हाथ में है कि भर्ती को कैंसिल करना है या नहीं करना है, ठीक है। अगर रही बात रिजल्ट की दोस्तों, तो रिजल्ट के रिगार्डिंग मैंने अभी कॉल किया था, 16 या 17 मार्च को शायद कॉल किया था मैंने, तो उनसे जो अपडेट निकल कर आई, उनका कहना है, मैंने उनसे अच्छे से बात की थी, तो उनका जो कहना है, उनका कहना है कि सर, मैंने पूछा मैं सर हमारा रिजल्ट अभी तक मतलब इतना लेट हो गया सर, 3 से 4 साल हो चुके हैं, अभी तक आपने रिजल्ट नहीं दिया है सर, मतलब काफ़ी स्टूडेंट्स की मतलब उम्मीदें टिकी हुई हैं सर, तो कब तक आएगा? तो उन्होंने साफ साफ बोला है कि सर हमारी जो प्रोसेस है, जो ट्रांसफ़र पॉलिसी है, उसकी प्रोसेस चल रही है, उससे क्या होगा, जैसे ट्रांसफ़र पॉलिसी हो जाएगी एक बार, तो हमें ये पता चल पाएगा कि किस किस NVS में, किस किस JNV विद्यालय में पोस्ट वेकेंट है, तो वहाँ पर फिर हम आपको पोस्टिंग देंगे। तो उसके डाटा के लिए वो लोग क्या कर रहे हैं, वो थोड़ा प्रोसेस को डिले कर रहे हैं इस इस चक्कर में, क्योंकि उनके पास वेकेंट पोस्ट का अभी पूरा डाटा नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए उन्होंने बोला कि जुलाई के मंथ तक ये प्रोसेस कंप्लीट कर ली जाएगी और उसके बाद जुलाई या अगस्त में आपका जो है फाइनल रिजल्ट और जो आपका ज्वाइनिंग लेटर है वो आपको देखने को मिल जाएगा। और हो सकता है ऐसा भी कि जो सभी 417 यानी 417 जो विद्यार्थी हैं, वैसे ही एक सौ बावन वैकेंसी है, हो सकता है कि वो ये भी सोच रहे हों कि सभी 417 कैंडिडेट्स को यहाँ पर सिलेक्शन दे दिया जाए, क्योंकि नोटिफिकेशन में कहीं भी वन रेशियो थ्री मेंशन नहीं था। तो दोस्तों मैं फिर कह रहा हूँ कि अगर आप कोई भी ऐसी योजना बना रहे हैं तो प्लीज़ उसको ना करें और उसका सपोर्ट ना करें, क्योंकि अगर आप जाएंगे तो वो हो सकता है आपके ऊपर कोई लीगल एक्शन ले ले, ठीक है, पुलिस में एफआईआर कर दे कि ये लोग आए हैं हमारे पास और ये लोग यहाँ पर ऊधम मचा रहे हैं, ये, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और हो सकता है वो भर्ती कैंसिल कर दें। या फिर आप जब प्रोटेस्ट करने जाएंगे तो उनके कैमरे लगे होते हैं, आपको कैमरे में देख के और आपके एडमिट कार्ड से आपका फ़ोटो मिला के वो साफ साफ आपको उससे डिस्क्री सॉरी एलिमिनेट कर सकते हैं एग्जामिंग जो उसका प्रोसेस है। और फिर आप क्या कर लेंगे, फिर आप बताइए कुछ कर पाएंगे क्या? मतलब यार 3 साल इंतजार किया, तीन, तीन चार महीने और सही यार, क्या जा रहा है, मतलब फल मिलेगा, मीठा ही मिलेगा भाई, और थोड़ा इंतजार कर लीजिए प्लीज़, ठीक है। अगर कुछ भी करते हैं गलती तो फिर आप देख लीजिएगा, मतलब आप मतलब सभी के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने साफ साफ बोल दिया कि उनकी भी मजबूरी है कि वेकेंट पोस्ट नहीं है, ट्रांसफर पॉलिसी वगैरह चल रहा है, तो इसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो यही अपडेट था दोस्तों इस वीडियो में। बाकी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।